भारत और आयरलैंड के बीच 3 T20 मैचों की सीरीज का दूसरा मैच रविवार को डबलिन में खेला जाना है। पहले T20 में भारत ने DLS से आयरलैंड को 2 रनों से हरा दिया था। इस मैच में आयरलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत के सामने 140 रनों का लक्ष्य रखा था। भारत की तरफ से यशस्वी जायसवाल ने 24 रन बनाए और तिलक वर्मा बिना खाता खोले आउट हो गए। इस मैच में सबकी निगाहें sanju samson पर थी, क्योंकि आगामी एशिया कप और वर्ल्ड कप के लिए sanju samson का चयन उनके प्रदर्शन पर ही निर्भर करता है। हालांकि संजू ज्यादा बल्लेबाजी नहीं कर पाए। मैच में बारिश आने से पहले सिर्फ एक गेंद का सामना करते हुए संजू 1 रन बनाकर नाबाद पवेलियन लौटे और उनको एक और मौका हाथ से निकल गया। अब दूसरे T20 match में एक बार फिर से नजरें sanju samson पर टिकी होंगी। वेस्टइंडीज के खिलाफ 5 मैचों की T20 series में भी sanju samson का बल्ला खामोश रहा। 5 मैचों की 3 पारियों में उनके बल्ले से सिर्फ 32 रन ही निकले और वो फैंस को प्रभावित करने में सफल नहीं हो पाए, जिसके बाद ये चर्चा की जाने लगी कि सैमसन को एशिया कप और वर्ल्ड कप के लिए बाहर कर देना चाहिए। इसके अलावा संजू के लिए आयरलैंड के खिलाफ ये 3 T20 मैचों की सीरीज काफी अहम मानी जा रही है। संजू का बल्ला अगर यहां भी नहीं चल पाया तो उनके T20 career पर भी ब्रेक लग सकता है। आपको बता दें कि आयरलैंड के खिलाफ 3 T20 मैचों की सीरीज में sanju samson के अलावा jitesh sharma को बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज शामिल किया गया है। जितेश ने IPL 2023 में पंजाब किंग्स के लिए शानदार प्रदर्शन किया था। संजू अगर दूसरे T20 में फ्लॉप साबित हुए तो जितेश को डेब्यू करने का मौका मिल सकता है। जितेश ने IPL 2023 में 14 मैच खेलते हुए 156 के स्ट्राइक रेट से 309 रन बनाए थे। फिलहाल sanju samson को लेकर आपका क्या मानना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और देखते रहिए News Nation Sports.